नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस video में जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वो आपके और आपके परिवार के लिए बहुत ही काम की साबित हो सकती है। तो प्लीज़ इस video को एंड तक आप ज़रूर देखिए ताकि मैं जो आपको समझाना चाहता हूं वो आप ठीक से समझ सकें। दोस्तों क्या कभी आपके पास ऐसा मैसेज आया है कि आज के आपकी डाटा की लिमिट ख़त्म हो चुकी है, या कभी आपके पास ऐसा मैसेज आया है कि आपका जो डाटा पैक था वो ख़त्म हो चुका है, उसको रिचार्ज कीजिए? ज़रूर आया होगा। दोस्तों जब हमारा महीने के एंड में जब मैसेज आता है तो उसमें हमें कोई टेंशन नहीं होती, चलिए महीना पूरा हो भी जाता है। लेकिन जब हमें बीच में ही ऐसा मैसेज आ जाता है तब भी हम क्या करते हैं, हम जल्दी से अपना मोबाइल रिचार्ज करवाने लगते हैं या ऑनलाइन रिचार्ज कर लेते हैं, क्योंकि सभी को मोबाइल डाटा की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन कभी हम अपने डाटा को Monitor या Track करने की कोशिश नहीं करते कि वाकई हमने अपना मोबाइल डाटा Use कर लिया या वैसे ही कंपनी ने मुझे मैसेज कर दिया। देखिए कंपनी ने मेरे को कई बार तो मेरे को ऐसे ही मैसेज कर देती है, उसमें लिखा होता है कि हाँ हमारा डाटा आज का ख़त्म हो गया। जैसे बहुत सी कंपनियां डेली का डेढ़ जी बी या दो जी बी लिमिट हमें देती है, तो उसमें क्या होता है कि हम देखते ही नहीं कि हमारा डाटा Use हुआ है या नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों हमें Track करना चाहिए, Monitor करना चाहिए, क्योंकि हमारे पैसे जो हैं वो फ्री में नहीं आते और ना ही वो पेड़ पर उगते हैं। तो हमें अपना डाटा भी Monitor करना चाहिए। और अगर हम डेली का उतना ख़त्म नहीं भी कर रहे और हमारे पास कंपनी मैसेज कर रही है तो हम कंपनी को बोल सकते हैं कि हमारा डाटा अभी ख़त्म नहीं हुआ। तो भाई इसी को देखते हुए मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन का नाम बताऊंगा जिसका काम बहुत ही सिंपल सा है और बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, वो आपके फ़ोन पे ज़्यादा बोझ भी नहीं डालेगी। उस एप्लीकेशन का नाम है इंटरनेट स्पीड मीटर। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, इसे आप वहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। इसका काम बहुत ही सिंपल होता है और वो क्या है कि ये आपको डेली का आपका डाटा आप कितना Use कर रहे हो वो आपको यहाँ बताता रहेगा और साथ ही साथ आपके इंटरनेट की स्पीड कितनी है वो भी ये आपको यहाँ पर बताएगी। तो दोस्तों देखिए मैं इसे Use करता हूँ, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैंने इसे अभी डिलीट करके दोबारा से इंस्टॉल किया है, इसलिए यहाँ पर सारा ज़ीरो आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पर आज की डेट में जो दो एम बी, क्योंकि मैंने अभी इसको चालू करा है तो दो एम बी यहाँ पर मैंने अभी तक Use करा है, तो ये दिखा हुआ आ रहा है। आप यहाँ पर डेली आपको जितना आप डाटा Use कर रहे हैं, आप डेली आप यहाँ पर Monitor कर सकते हैं, Track कर सकते हैं कि आप कितना डाटा Use कर रहे हैं। यहाँ पर आपको महीने का भी पता चल जाएगा कि महीने में आप कितना डाटा Use कर रहे हैं, तो इस हिसाब से आप अपना महीने का पैकेज भी चुन सकते हैं। तो ये भी इसकी एक खास बात है। और यहाँ पर देखिए अगर आप इसको देखेंगे नीचे तो यहाँ पर भी आपको पता चलता रहेगा कि देखिए कितनी आपके इंटरनेट की स्पीड है यहाँ पर, ठीक है। तो ये बहुत ही काम आने वाली चीज़ है, सिंपल सी एप्लीकेशन है, लेकिन इसका जो काम है वो बहुत ही अच्छा है। आप इसे एक बार Use कीजिए, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, क्योंकि अपने पैसे को बचाना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कंपनियां कई बार हो सकता है हमें वैसे ही मैसेज भेज देती है और हम फटाक से जल्दी से हम रिचार्ज करवा लेते हैं। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई ताकि आप भी अपने मोबाइल के डाटा को Track करें, Monitor करें और उसी हिसाब से पैसा आगे खर्चा करें। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।